इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा kinematics का लेक्चर नंबर तेरह और circular motion का पार्ट फोर, ठीक। और जो मैंने आपको लास्ट लेक्चर के अंदर एक्सप्लेन किया था दैट इज centripetalforce यानी अभिकेंद्रीय बल, और दूसरा था centrifugalforce यानी अपकेंद्रीय बल, ठीक है। आज जो मुझे टॉपिक कवर करने वो है, सबसे पहला टॉपिक है that is circular turning of roads. इसी टॉपिक के अंदर मुझे आपको दो सब टॉपिक्स एक्सप्लेन करने, that is by friction only, और दूसरा आपको एक्सप्लेन करना है by bankingofroad only, ठीक। जो दूसरा टॉपिक होगा वो मुझे आपको एक्सप्लेन करना है that is verticalcircularmotion, ठीक है, यानी ऊर्ध्वाधर वृत्तीय गति। अब देखो सर्कुलर टर्निंग ऑफ रोड का पहला पॉइंट बाय फ्रिक्शन ओनली, ठीक है। तो ध्यान से देखो, ये मेरे पास एक सर्कुलर ट्रैक है, ठीक है, और इस सर्कुलर ट्रैक के अंदर एक गाड़ी है और ये गाड़ी वी वेलोसिटी से चल रही है, क्लियर। अब देखो ये जो आर है, r is the radius of this circular track, clear. हम क्या सीखना क्या है, हम क्या सीखना है कि ये जो बॉडी है यानी ये जो गाड़ी है यहां मूव कर रही होगी सर्कुलर ट्रैक के अंदर, तो एक शर्त पर मूव कर रही होगी, क्या वो है कि अंदर की तरफ towards the centre of circle यानी सेंटर की तरफ एक फोर्स काम कर रहा होगा, दैट इज centripetalforce. बिना centripetalforce के कोई भी बॉडी circular motion में मूव नहीं कर सकती। अगर बॉडी circular motion में मूव कर रही है दैट मींस उसके पास एक सेंटर की तरफ फोर्स लग रहा है, that is known as centripetalforce, clear. तो देखो जो centripetalforce की वैल्यू होती है वो कितनी होती है, that is M B square by R. आपको लास्ट लेक्चर में पढ़ा चुका हूं मैं centripetalforce और centrifugalforce वाले लेक्चर के अंदर, ठीक है। तो एम क्या है, इस बॉडी का मास है, वी क्या है जिस स्पीड से इसको लेके जा रहे हैं, और आर क्या है सर्कुलर ट्रैक की रेडियस, ठीक है। तो ये जो बॉडी मूव कर रही है सर्कुलर ट्रैक के अंदर, तो मूव करने के लिए हमें किस फोर्स की नीड पड़ेगी, दैट इज centripetalforce यानी अभिकेंद्रीय बल। अब देखो क्वेश्चन ये है कि ये centripetalforce आएगा कहां से, समझ में आ रहा है ना, ये centripetalforce आएगा कहां से। तो देखो जो टायर है और जो रोड है, इन दोनों के बीच में एक फोर्स काम करता है, That is known as friction force, जिसे हम बोलते हैं घर्षण बल। अब ये जो घर्षण बल है ना, वो centripetal force की तरह काम करेगा, यानी वही यहाँ centripetal force जनरेट करेगा। कैसे, देखो ध्यान से कि अगर ये बॉडी है और ये जो सतह है, ये रोड है इसका, ये चिकना है, स्मूथ है। अगर स्मूथ है तो यहाँ फ्रिक्शन फोर्स कम होगा, मतलब बहुत कम होगा। अगर फ्रिक्शन फोर्स बहुत कम होगा, जीरो होगा बिल्कुल फ्रिक्शन फोर्स, तो उस केस में ये गाड़ी circular motion में मूव नहीं कर सकती। वो क्या करेगी, गाड़ी स्किड कर जाएगी और इस रोड से बाहर निकल जाएगी। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ फ्रिक्शन फोर्स है ही नहीं, क्योंकि सरफेस कैसी है, स्मूथ। अगर सरफेस स्मूथ है तो फ्रिक्शन फोर्स नहीं है, अगर फ्रिक्शन फोर्स नहीं है तो अब हमें centripetal force प्रोवाइड कौन कराएगा? बिना centripetal force के ये गाड़ी इस सर्कुलर पाथ में मूव कर ही नहीं सकती। दैट मींस ये जो गाड़ी circular motion में मूव कर रही है वो because of only, that is only friction force, यानी घर्षण बल। वही घर्षण बल है जो हमें centripetal force प्रोवाइड करा रहा है। ठीक है, तो अंदर की तरफ जो फोर्स लगता है उसे हम बोलते हैं फ्रिक्शन फोर्स। यही friction force centripetal force provide कराता है, यानी यही फ्रिक्शन फोर्स centripetal force की तरह काम करता है। क्लियर? उस फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू कितनी होती है वो देखो आप। अभी मैंने आपको घर्षण चैप्टर तो नहीं पढ़ाया, फ्रिक्शन चैप्टर तो नहीं पढ़ाया, लेकिन यहाँ चीजें देख लेना, आराम से चीजें समझ में आ जाएंगी। उस फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू कितनी होती है, एफ को मैं बोल रहा हूं फ्रिक्शन फोर्स, फ्रिक्शन फोर्स यानी घर्षण बल, और इसको मैं स्मॉल एफ से रिप्रेजेंट कर रहा हूं। इसकी वैल्यू होती है म्यू आर। अब देखो म्यू आर क्या है, म्यू होता है कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, यानी घर्षण गुणांक। क्लियर, घर्षण गुणांक। आर क्या है, R is the normal reaction force, normal reaction force, अभिक्रिया बल। देखो ये है क्या, ये मैं इस बॉडी का, इस गाड़ी का एक एफबीडी बनाता हूं। ये मेरे पास वो गाड़ी है और इस गाड़ी का मास है एम, तो इसका वेट डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा होगा that is M G, vertical downward लग रहा होगा दैट इज एम जी, और ऊपर की तरफ एक फोर्स काम करता है, इसे हम क्या बोल रहे हैं, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स आर। इन दोनों का जो मैग्नीट्यूड है वो क्या होता है, सेम। क्लियर, दोनों का मैग्नीट्यूड कैसा होता है, सेम। डायरेक्शन कैसी होती है, अपोजिट। नॉर्मल रिएक्शन फोर्स ऊपर की तरफ लगता है, एमजी डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगता है। ठीक है, तो मैं इस आर की जगह क्या पुट कर सकता हूं, एमजी। तो यहां से मेरे पास जो फ्रिक्शन फोर्स का फॉर्मूला आ जाएगा वो क्या हो जाएगा, म्यू एम जी।
ये बात क्लियर है? तो ये बात तो क्लियर हो गई कि circular motion के अंदर मूव कराने के लिए बॉडी को एक हमें फ्रिक्शन फोर्स की हेल्प चाहिए, वही फ्रिक्शन फोर्स centripetalforce की तरह काम करेगा और फ्रिक्शन फोर्स की, फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू होती है म्यू एम जी। क्लियर? अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन जो एग्जाम में पूछी जाती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कि सेफ circular motion के लिए कौन सी कंडीशन होगी। सेफ circular motion का मतलब क्या है कि गाड़ी अच्छे तरीके से इस सर्कुलर पाथ में मूव करे, अच्छे तरीके से, बिल्कुल भी स्किड ना करे, वो कंडीशन कौन सी होगी? उसी कंडीशन पर मैं आपको लॉजिक आगे की तरफ बढ़ाऊंगा। देखो पहला सबसे इंपॉर्टेंट केस क्या है कि condition for, condition for safe circular motion, ये सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन है। सेफ circular motion के लिए कंडीशन क्या होगी? वो जो आपका फ्रिक्शन फोर्स है वो हमेशा मैक्सिमम होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? मैक्सिमम फ्रिक्शन फोर्स। देखो जो फ्रिक्शन फोर्स होता है, अभी मैंने आपको टॉपिक नहीं पढ़ा है, वहां डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन इस टॉपिक को कवर करने के लिए हमें नीड पड़ रही है फ्रिक्शन की। तो जो चीजें मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं वो चीजें आराम से समझो। जो फ्रिक्शन होता है ये एडजस्टेबल फोर्स होता है, यानी एडजस्ट होता रहता है, कम ज्यादा मिनिमम, इस तरीके से एडजस्टेबल फोर्स होता है, एडजस्ट हो जाता है। इस केस में जो फ्रिक्शन फोर्स है वो उसे मैं बोल रहा हूं स्टैटिक फ्रिक्शन फोर्स, स्थैतिक घर्षण बल, यानी स्टैटिक फ्रिक्शन। और ये फोर्स, स्टैटिक फोर्स कैसा होगा? मैक्सिमम। क्लियर? और मैक्सिमम स्टैटिक फोर्स को, मैक्सिमम स्टैटिक फोर्स को हम बोलते हैं, इसका मतलब होता है limiting friction, F L. F L का मतलब क्या है? लिमिटिंग फ्रिक्शन फोर्स। ठीक है, चाहे तो मैं ऐसे लिख दूं, चाहे इसी बात को मैं ऐसे लिख दूं, चाहे तो एफ एस मैक्सिमम की जगह एफ एल लिख दूं, बात एक ही है। यानी जो स्टैटिक फ्रिक्शन होता है वो इस केस में क्या होगा? मैक्सिमम। और मैक्सिमम स्टैटिक फ्रिक्शन को हम क्या बोल देते हैं? एफ एल, यानी लिमिटिंग फ्रिक्शन। ठीक, ये हमेशा मैक्सिमम होगा, यानी बड़ा होगा और बराबर होगा किसके? centripetalforce के। ये कंडीशन है, यानी ये centripetalforce से बड़ा होगा या बराबर होगा। इस कंडीशन पर ही ये गाड़ी सेफ circular motion करेगी। क्वेश्चन ये है सेफ circular motion के लिए कौन सी कंडीशन फॉलो होती है, और आपको चार ऑप्शन दे देगा तो आपको ये कंडीशन याद रखनी है। इसको फील करो लेकिन ध्यान से देखो। अगर स्टैटिक फ्रिक्शन ज्यादा होगा, स्टैटिक फ्रिक्शन एक लिमिट तक ही बढ़ता है, ज्यादा उससे ज्यादा यानी इससे ज्यादा अगर फ्रिक्शन होगा तो गाड़ी circular motion नहीं कर पाएगी, ठीक है। तो एक लिमिट तक जिस पर वो circular motion कर सकता है, उसी फ्रिक्शन फोर्स को मैं बोल रहा हूं static friction, maximum static friction, और उसी को मैं बोल रहा हूं लिमिटिंग फ्रिक्शन, जिस पर ये circular motion कर सकती है, ठीक है। तो लिमिटिंग फ्रिक्शन बोल दो या मैक्सिमम स्टैटिक फ्रिक्शन बोल दो, अगर ये फ्रिक्शन फोर्स टायर और गाड़ी के बीच में ज्यादा होगा तो मैक्सिमम centripetalforce प्रोवाइड होगा। अगर मैक्सिमम centripetalforce प्रोवाइड होगा तो गाड़ी इजीली तरीके से circular motion करेगी। या स्टैटिक फ्रिक्शन क्या हो, centripetalforce के बराबर, दोनों क्या हो बराबर, तो भी इस कंडीशन में गाड़ी सेफ circular motion करेगी, ठीक है। यहां से मुझे आपको एक रिलेशन निकाल के देना है, वो देखो क्या है। एफसी की वैल्यू देखो कितनी होती है, M B square by R, तो मैं पुट कर सकता हूं यहां पे M B square by R, ठीक है। और इसकी वैल्यू यहां मैं पुट कर सकता हूं, वो क्या हो जाएगा, mu M G, mu M G. अब देखो यहां मैं इसको स्टैटिक मैक्सिमम भी बोल सकता हूं, म्यू क्या है, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। इस केस में इसको क्या बोलूंगा मैं, mu S coefficient of static friction, ठीक है। और ये भी कैसा होगा, मैक्सिमम, और ये कांस्टेंट होता है, आपको क्वेश्चन के अंदर गिवन होगा इसका डाटा, ठीक है। अब देखो आप सिंपल है, यहां से आप एक काम करो, एम से एम कैंसिल कर दो, बचा आपके क्या आर इधर पहुंच जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका यहाँ v square less than greater equal to less than equal to, ये आ जाएगा mu R G, mu R G, ठीक है। और वी रूट में आ जाएगा ये म्यू आर जी। ये v है ना, v is the speed of this car, और ये पता है कैसी होगी, ये मैक्सिमम होगी। ध्यान से समझना, ये मैक्सिमम स्पीड है। एक क्वेश्चन यहां से बनने के चांसेस हैं इस टॉपिक में, और एक क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं यहां से। अब देखो, अब आपके पास जो मैक्सिमम स्पीड निकल के आई है सर्कुलर पाथ के अंदर, वो कितनी है, रूट म्यू आर जी। मतलब इसका यह है कि आप इससे ज्यादा स्पीड नहीं रखोगे। अगर आप कोई गाड़ी मूव कराना चाहते हो सर्कुलर पाथ के अंदर, तो मैक्सिमम स्पीड सिर्फ और सिर्फ इतनी हो सकती है सर्कुलर पाथ में अच्छे से मूव करने के लिए। अगर आप इससे ज्यादा स्पीड रखोगे तो उस केस में होगा क्या, उस केस में ये होगा कि अगर आप इससे ज्यादा स्पीड रखोगे यहां, तो जो टायर और रोड के बीच में जो फ्रिक्शन जनरेट होगा, वो फ्रिक्शन फोर्स आपको रिक्वायर्ड centripetalforce प्रोवाइड नहीं करा पाएगा। अगर इससे ज्यादा आप अगर स्पीड रखते हो उस गाड़ी की तो, तो आपको रिक्वायर्ड centripetalforce प्रोवाइड नहीं करा पाएगा। इस केस में अगर वो centripetalforce प्रोवाइड नहीं करा पाएगा तो उस केस में ये गाड़ी अब सर्कुलर पाथ में मूव नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि किसी भी गाड़ी को मूव करने के लिए, किसी ऑब्जेक्ट को मूव करने के लिए सर्कुलर पाथ में क्या चाहिए, centripetalforce.
बात समझ में आ रही है? सिंपल सा लॉजिक है कि इससे ज्यादा आपको स्पीड रखोगे तो वो सर्कुलर पाथ में मूव नहीं कर सकता और गाड़ी क्या है, स्किड कर जाएगी और इस रोड से बाहर निकल जाएगी। ठीक है, अब आगे देखो, अब मान के चलो यहाँ पे ये जो सरफेस है, जो रोड है, वो चिकना है, स्मूथ है, या यहाँ पे बारिश हो गई है, तो बारिश के केस में या स्मूथ के केस में यहाँ पर जो फ्रिक्शन फोर्स होगा बहुत कम होगा, बिल्कुल जीरो होगा, ऐसे समझो बहुत कम होगा फ्रिक्शन फोर्स। तो उस केस में तुमने देखा होगा बारिश के केस में क्या देखा है, किसी भी सर्कुलर टर्न पे जब गाड़ी मूव करती है बारिश के केस पर, बारिश के केस में तो होता क्या है, बहुत सारे एक्सीडेंट होने के चांसेस होते हैं। तो गाड़ी क्या कर जाती है, स्किड कर जाती है। ठीक है, क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ जो फ्रिक्शन फोर्स चाहिए वो फ्रिक्शन फोर्स उतना नहीं मिल पाता, क्योंकि फ्रिक्शन फोर्स करेगा क्या, आपको एक centripetalforce प्रोवाइड कराएगा और वो रिक्वायर्ड centripetalforce प्रोवाइड ही नहीं करा पाता। अगर centripetalforce प्रोवाइड नहीं करा पाता तो उस केस में वो गाड़ी circular motion में मूव नहीं करेगी। अगर यहाँ फ्रिक्शन फोर्स नहीं है, बिल्कुल स्मूथ सरफेस है, ऑयल फैला हुआ है, तो उस केस में यहाँ फ्रिक्शन फोर्स जीरो है। अगर फ्रिक्शन फोर्स जीरो है तो centripetalforce जनरेट ही नहीं होगा। अगर centripetalforce जनरेट नहीं होगा तो गाड़ियाँ मूव नहीं कर पाएगी। तो ऐसे केसेस से बचने के लिए क्या किया गया है, मुझे आपको एक नया कॉन्सेप्ट सिखाना है, that is banking of road. ठीक है, तो होता क्या है उस केस में कि ये जो रोड है, बड़े-बड़े जो हाईवे हैं, नेशनल हाईवेज हैं, उस केस में क्या होता है, जब ब्रिज है उस केस में क्या होता है, ये जो रोड है ना, इसकी एक साइड, बाहर वाली साइड उठा दी जाती है इस तरीके से। ये वाली साइड कैसे कर दी जाती है, उठा दी जाती है। ठीक है, इसी को बोलते हैं हम banking of road, रोड का झुकाव। ये नोट करो, फिर मैं आपको वो एक्सप्लेन करता हूं। अब देखो second point, that is banking of road, यानी रोड का झुकाव। अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि इसकी जरूरत क्यों पड़ती है, वो चीज दोबारा देखो कि अगर रोड है और रोड पे बारिश हो गई, उस टाइम बहुत एक्सीडेंट होते हैं। किसी सर्कुलर पाथ में जब कोई सर्कुलर ट्रैक आता है तो उस केस में बहुत सारे एक्सीडेंट होने के चांसेस होते हैं। उससे बचने के लिए रोड को बाहरी जो रोड की साइड होती है, इनर साइड है आउटर साइड, बाहर की ये वाली जो साइड होती है, ये ऐसे करके रोड है, इसको इस तरीके से उठा दिया जाता है। ठीक है, इस तरीके से बाहर वाली साइड को उठा दिया जाता है। ठीक है, तो ये रीजन है इसका banking of road का। क्लियर। अब देखो आपको लॉजिक सिखाता हूं कि ऐसा करने से होगा क्या। ठीक, ये मेरे पास देखो, ये मेरे पास एक हॉरिजॉन्टल रोड है इस तरीके से वही, और इसी को मैंने क्या करा है, थीटा एंगल से उठा दिया ऊपर की तरफ। ठीक है, ऐसे करके थीटा एंगल से उठा दिया है, ये आपको थीटा एंगल से इस तरीके से मैंने उठा दिया है। क्लियर। यहां ये देखो गाड़ी है, ठीक। और जो थीटा है ना, इसी एंगल को हम बोलते हैं एंगल ऑफ बैंकिंग, यानी झुकाव कोण, एंगल ऑफ बैंकिंग। क्लियर। अब देखो आप, ये जो गाड़ी है, जो बॉडी है, उसका वेट वर्टिकल डाउनवर्ड लगेगा, दैट इज एम जी। अब एक चीज देखो आप, ये मेरे पास हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में सिंपल यहां एक गाड़ी है, ठीक, और इस गाड़ी पर वर्टिकल डायरेक्शन में इसका वेट लगेगा और ऊपर की तरफ क्या लगेगा, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स एन, ठीक है। अब अगर मैं इसको थीटा एंगल से झुका दूं ऊपर इस तरीके से, यहां ये कंडीशन कर दूं, क्लियर, तो हुआ क्या कि गाड़ी इस तरीके से आ जाएगी। तो ये नॉर्मल है, नॉर्मल रिएक्शन है, वो भी क्या करेगा, वो भी झुक जाएगा। वो भी अगर स्ट्रेट था, अगर ये गाड़ी हॉरिजॉन्टल थी नॉर्मल, झुकी नहीं हुई है, तो जो इस पर नॉर्मल रिएक्शन फोर्स लगेगा वो बिल्कुल एग्जैक्ट अपवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। लेकिन अब इस रोड को ही झुका दिया जाए तो गाड़ी इस तरीके की सिचुएशन में आ जाएगी, तो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स भी क्या करेगा उस पर, अब वो तिरछा लगेगा, वो भी झुक जाएगा। ये बात क्लियर है। तो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स भी क्या करेगा, झुक जाएगा और इस डायरेक्शन में लगेगा, वो अब स्ट्रेट नहीं लगेगा। इस केस में वो सीधा लगेगा, लेकिन जैसे ही मैं इसको थीटा एंगल से झुका दूंगा तो नॉर्मल रिएक्शन भी झुक जाएगा। होता क्या है यहां पर देखो, यहां इसके दो कंपोनेंट होंगे इस नॉर्मल के। अगर ये एंगल थीटा है तो ये वाला भी एंगल थीटा होगा, तो इसके दो कंपोनेंट होंगे यहां पर, तो ये वाला और एक ये वाला। जिसके साथ एंगल होता है वहां क्या आता है, कॉस ऑफ थीटा, तो ये आ जाएगा एन कॉस थीटा। एन बोल दो या आर बोल दो, मैं जनरली इसको आर बोल दूं, ये आ जाएगा आर, ये हो जाएगा आर कॉस थीटा, ठीक है। और ये क्या आ जाएगा, आर साइन ऑफ थीटा। तो जिसके साथ एंगल होता है थीटा बनता है, उसके साथ क्या आता है कॉस, और दूसरे के साथ क्या आता है साइन। ये आ गया आर कॉस थीटा और ये क्या आ गया आर साइन थीटा, ठीक है। अब हो क्या रहा है, अब मुझे ऐसा करने से मिला क्या, झुकाव करने से हुआ क्या रोड को। एक्चुअल में तुम देखो कि ये जो वेट है और ऊपर जो नॉर्मल रिएक्शन लग रहा है, जो कंपोनेंट है आर कॉस थीटा, अब आर कॉस थीटा और एम जी क्या है, दोनों बराबर हैं, ये एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं। आर कॉस थीटा यानी आर का जो कंपोनेंट है आर कॉस थीटा और जो एम जी जो वेट लग रहा है डाउनवर्ड डायरेक्शन में उस बॉडी का, ये एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं और दोनों बराबर है। लेकिन आप देखो आर साइन थीटा किधर लग रहा है, ये किधर लग रहा है, ये सेंटर की तरफ लग रहा है। यानी अब ये जो आर साइन थीटा है आपको क्या प्रोवाइड करा रहा है, centripetalforce, यानी रिक्वायर्ड centripetalforce, जितनी जरूरत है हमें सर्कुलर पाथ में मूव करने के लिए, ये आर साइन थीटा जो कंपोनेंट है हमारे पास वो हमको रिक्वायर्ड centripetalforce प्रोवाइड करा रहा है। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात, कौन सा कंपोनेंट हमें centripetalforce प्रोवाइड कराता है, that is sine theta, R sine theta, ठीक है। तो जो आर साइन थीटा है वो किसके बराबर हो जाएगा, दैट इज centripetalforce के बराबर हो जाएगा। ये बात क्लियर है। और देखो इसकी वैल्यू कितनी होती है, M B square by R.
अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो देखो, अगर दोनों को डिवाइड कर दो आप, अगर डिवाइड करने के बाद मिलेगा क्या, आर से आर खत्म। अगर ये सेकंड इक्वेशन मानो, इसको फर्स्ट इक्वेशन मानो, सेकंड को फर्स्ट से डिवाइड कर दो तो आर साइन बट्टे आर कॉस, तो ये आ जाएगा टेन थीटा बराबर, और M V square upon R upon M G, तो ये आ जाएगा V square upon R G. जब आप इसको सॉल्व करोगे, यानी ये कंडीशन करोगे, सेकंड को डिवाइड कर दोगे फर्स्ट इक्वेशन से, तो कंडीशन आपके पास आएगी टेन थीटा बराबर V square upon R G, ठीक है। और यहां से जो वी वैल्यू निकल के आएगी वो आएगी वी, वी स्क्वायर बराबर आ जाएगा आर जी टेन थीटा, और ये वी बराबर सिंपल आ जाएगा root R G tan theta. ये जो बी है ना, ये पता है क्या है, दैट इज सेफ स्पीड। क्या है ये? सेफ स्पीड। ये एकदम सेफ स्पीड है। आप इस स्पीड से अगर जाओगे R root R G tan theta से, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, गाड़ी स्किड नहीं करेगी और इजिली वो सर्कुलर पाथ में मूव कर जाएगी। That is root R G tan theta. Tan theta क्या होता है? इसे हम बोलते हैं सेफ एंगल। क्या बोलते हैं इसको हम? Safe angle. अगर इस एंगल से आप गाड़ी को मूव कराओगे तो गाड़ी स्किड नहीं करेगी, वो भी इजिली circular motion में मूव कर जाएगी। इस स्पीड को सेफ स्पीड और इस एंगल को सेफ एंगल। अब इंपॉर्टेंट कंडीशन देखो क्या है। ये जो थीटा है ना, यानी सेफ circular motion कराने के लिए ये जो थीटा है ना, वो आपको मिनिमम रखना होगा। क्या रखना पड़ेगा? थीटा मिनिमम। ये कंडीशन है, condition for safe circular motion, ठीक है। तो मैं लिख देता हूं condition for safe circular motion. उस केस में क्या करना पड़ेगा कि आपको थीटा मिनिमम रखना पड़ेगा। अगर आप थीटा मिनिमम रखोगे तो वी भी कैसा होगा, स्पीड भी मिनिमम रखनी पड़ेगी, ठीक है। वी भी कैसी रखनी पड़ेगी, मिनिमम। लेकिन अगर थीटा कम रखोगे तो आर कैसा हो जाएगा, ज्यादा। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात, आर क्या रखना पड़ेगा आपको, मैक्सिमम। इस बात को ध्यान से समझो मैं कहना क्या चाहता हूं। आपने देखा होगा बारिश के टाइम पर जब हम किसी सर्कुलर ट्रैक में मूव करते हैं, ठीक है, तो जो गाड़ी होती है उसकी स्पीड कम करते हैं। पहली बात तो ये हो क्या रहा है, देखो गाड़ी क्या करते हैं, स्पीड कम, मिनिमम, ठीक है। दूसरा, हम गाड़ी को एक शार्प ट्रैक नहीं देते, यानी थोड़ा दूर से होके, रोड के नजदीक होके नहीं मूव कराते, थोड़ा दूर से इस तरीके से शार्प, शार्प ट्रैक नहीं कराते, उसको थोड़ा दूर से लेके जाते हैं, यानी उसकी रेडियस कैसी हो जाएगी, ज्यादा। तो आप देखो कंडीशन दोनों है कि इसकी स्पीड कैसी करते हैं मिनिमम, और रेडियस कैसी हो जाती है उसकी मैक्सिमम। ये बात समझ में आ रही है? तो शार्प यानी सॉरी सेफ circular motion करने के लिए हमें ठीक है, इस केस में अगर मैं सेफ circular motion करना है तो आपको उसकी गाड़ी की स्पीड कम करनी पड़ेगी। ठीक है, एंगल तो कम रखना ही होगा, उसके साथ स्पीड कम करनी पड़ेगी, और स्पीड कम रखनी पड़ेगी तो आर कैसा हो जाएगा, मैक्सिमम। इस कंडीशन में आप सेफ रहेंगे और इजिली circular motion होगा। ठीक, आई होप दोनों चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हुई होंगी। अब इन दोनों को नोट करो, फिर मैं आपको लास्ट एक्सप्लेन करता हूं, that is verticalcircularmotion. अब देखो इस टॉपिक का last lecture, that is verticalcircularmotion. आपके पास एक वर्टिकल सर्कल है और इसके सेंटर से मैंने एक रस्सी बांधी हुई है जिसकी रेडियस कितनी है, आर, ठीक, और उससे एक बॉब लटका दिया, कोई गेंद लटका दी है। ठीक है, ये कंडीशन है। यहां मुझे क्या क्या आपको एक्सप्लेन करना है वो चीज सुनो, और यहां से क्वेश्चन पूछे गए हैं navy double SSR के अंदर, Airforce के अंदर, वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। पहला पॉइंट क्या है कि ये जो रस्सी से बॉब बंधी हुई है, जो बॉल बोलो या बॉब बोलो, ये जो बंधी हुई है, ठीक है, अगर मैं इसको यहां तक लेके जाता हूं, ठीक है, तो यहां तक लेके जाऊंगा, इसको जैसे मैं छोड़ दूंगा तो नीचे इस तरीके से ओरिएंटेशन करने का अपनी जगह पे आके रुक जाएगी। मेरा मीनिंग क्या है, मैं आपको समझाना क्या चाहता हूं, मैं आपको ये समझाना चाहता हूं कि मैं इस बॉब को एक circular motion, पूरा एक चक्कर लगवा दूं, उस चक्कर लगवाने पर इसके इस पॉइंट पर, लोएस्ट पॉइंट बोल रहा हूं मैं इसको, इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर, इसमें रस्सी में टेंशन कितनी होगी और इस बॉब की स्पीड कितनी रही होगी, ये दो चीज मुझे आपको एक्सप्लेन करनी है। ठीक है, तो चीज समझ में आ गई होगी। तो मुझे क्या करना है, एक circular motion करना है, एक चक्कर करना है, एक चक्कर लगाना है इस बॉब के थ्रू। ठीक है, एक चक्कर लगवा दिया इसको। तो मिनिमम स्पीड जो चक्कर लगाने के लिए रिक्वायर्ड होती है उस स्पीड को बोलते हैं, उस वेलोसिटी को हम बोलते हैं क्रिटिकल वेलोसिटी। क्या बोलते हैं? क्रिटिकल वेलोसिटी, दैट इज क्रांतिक वेग। ठीक है, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात कि क्रिटिकल वेलोसिटी, ठीक, क्रिटिकल वेलोसिटी दैट इज क्रांतिक वेग, एक ऐसी minimum velocity, minimum velocity to complete a circle motion. ठीक है, एक circular motion कंप्लीट करने के लिए जो कम से कम स्पीड की नीड पड़ती है उसको हम बोलते हैं क्रिटिकल वेलोसिटी। क्लियर बात? अब देखो ये बॉब इस पॉइंट पर मैंने एक स्पीड ला, एक सर्कल चक्कर करवा दिया, एक चक्कर लगवा दिया इससे, तो इसकी स्पीड इस पॉइंट पर क्या रही होगी, इसे बोलते हैं लोएस्ट पॉइंट, इसको बोलते हैं अपर पॉइंट। तो इस लोएस्ट पॉइंट पर जो इसकी स्पीड होती है वो होती है root five G R. R is the radius of this string या रस्सी, जी आपको पता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। तो इस लोएस्ट पॉइंट पर मैं इसको बोलता हूं V L, that is lowest point, या एक बात बोलो इसको वी ए बोल दो, A point, that is V A. तो इस ए पॉइंट पर जो स्पीड रही होगी root five G R, that is lowest point. ये पॉइंट कैसा है, लोएस्ट पॉइंट।
ठीक, अब देखो ये जब बॉल यहाँ पहुँची होगी, यहाँ इस सिचुएशन में, यहाँ इस पॉइंट पर ये बॉब यहाँ पहुँची होगी, तब इसकी स्पीड कितनी रही होगी? इसकी स्पीड रही होगी तब v बराबर root three G R, root three G R, इसको बोल रहा हूँ मैं बी पॉइंट। ठीक, तो बी पॉइंट पर रही होगी रूट थ्री जी आर। एक टाइम बाद जब ये ऊपर पहुँची होगी इस पॉइंट पर, यहाँ से बोल रहा हूँ मैं सी पॉइंट, इस सी पॉइंट पर इसकी स्पीड रही होगी that is root G R. यहाँ सबसे कम स्पीड हो जाएगी इसकी, मैक्सिमम कहाँ होगी सबसे ज्यादा? यहाँ, जो कंप्लीट चक्कर लगा के आएगी तो सबसे ज्यादा स्पीड कहाँ रही होगी? नीचे। ठीक है, रूट फाइव जी आर, तो यहाँ रही होगी रूट जी आर. इस पॉइंट पर और इस पॉइंट पर दोनों पे क्या रही होगी? सेम, तो डिफाइन करने की जरूरत नहीं है, यहाँ बता दो या यहाँ, बात एक ही है, that is root three G R. ये अपर पॉइंट होता है, ये लोएस्ट पॉइंट होता है। क्लियर? अब देखो, लेकिन जब इस रस्सी से बॉब लटक रही होगी और ये circular motion कर रही होगी तो इस रस्सी के अंदर टेंशन जनरेट हो रहा होगा, तनाव। वो जो टेंशन है वो कहाँ लग रहा होगा? यहाँ ऊपर की तरफ। तो यहाँ कितना टेंशन जनरेट होगा इस ए पॉइंट पर? तो जो टेंशन जनरेट होगा यहाँ, दैट इज ए पॉइंट पर टेंशन होगा यहाँ सिक्स एम जी। कितना? Six M G. जब ये स्ट्रिंग यहाँ आ गई होगी तो यहाँ भी टेंशन लग रहा होगा, ठीक है, तो यहाँ टेंशन कितना जनरेट हो रहा होगा, दैट इज बी पॉइंट पर वो टेंशन लग रहा होगा थ्री एम जी। क्लियर? जब ये रस्सी यहाँ आ गई होगी तो इस सी पॉइंट पर टेंशन कितना लग रहा होगा, इस सी पॉइंट पर यहाँ टेंशन लग रहा होगा जीरो। अब इसी बात है, आप देखो सिंपल एक धागे को इस तरीके से circular motion कराओ, ऊपर जाके बिल्कुल टेंशन कितना हो जाएगा, जीरो, खिंचाव पैदा ही नहीं होगा। खिंचाव कहाँ होगा, इस पॉइंट को छोड़ के हर पॉइंट पर टेंशन लगेगा। तो अपर वाले पॉइंट पर टेंशन जनरेट नहीं होगा, उस पॉइंट को छोड़ के हर पॉइंट पर टेंशन जनरेट होगा। तो वेलोसिटी और टेंशन के लॉजिक आपको आने चाहिए। दूसरा है सबसे जो इंपॉर्टेंट सवाल बनता है वो देखो, मैं आपसे बोलूं कि इस पॉइंट पर और इस पॉइंट पर किस पॉइंट पर काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होगी और पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होगी। तो देखो इस पॉइंट पर स्पीड ज्यादा रही होगी बॉल की, आप एक circular motion करो, एक पत्थर बांधो एक धागे के अंदर, उसको इस तरीके से रोटेट कराओ, तो सबसे ज्यादा स्पीड कहाँ रहती है, इस वाले पॉइंट पर, लोएस्ट पॉइंट पर। तो अगर स्पीड ज्यादा होगी तो काइनेटिक एनर्जी भी ज्यादा होगी, ऑब्वियस सी बात है। तो इस वाले पॉइंट पर, यहाँ इस वाले पॉइंट पर, ए पॉइंट पर काइनेटिक एनर्जी कैसी रही होगी, ए पॉइंट पर मैक्सिमम। अगर काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम रही होगी तो पोटेंशियल एनर्जी इस पॉइंट पर क्या रही होगी, मिनिमम। ये बात तो क्लियर है। अब ऊपर वाले पॉइंट पर, ऊपर वाले पॉइंट तक स्पीड क्या हो जाती है, कम। आप देखो रूट जी आर, सबसे ज्यादा स्पीड इसी पॉइंट पर रूट फाइव जी आर, यहाँ सबसे कम है। यहाँ अगर सबसे कम स्पीड है तो यहाँ काइनेटिक एनर्जी कैसी हो जाएगी इस पॉइंट पर, मिनिमम। अगर काइनेटिक एनर्जी सी पॉइंट पर क्या हो जाएगी, मिनिमम। अगर मिनिमम हो जाएगी तो पोटेंशियल एनर्जी इस पॉइंट पर क्या हो जाएगी, दैट इज मैक्सिमम। तो सी पॉइंट पर जो पोटेंशियल एनर्जी है वो कैसी हो जाएगी? मैक्सिमम। तो ये भी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं कि किसी verticalcircularmotion के अंदर लोएस्ट पॉइंट पर काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होती है या पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होती है। ठीक है, तो ये चीजें आपको अच्छे से आनी चाहिए। बस आपको यही पढ़ना है verticalcircularmotion के अंदर। अब इसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा circular motion का पार्ट 5, और वहां मैं आपको जितने भी मैंने आपको circular motion खत्म किया चार पार्ट के अंदर, सभी पर बेस्ड क्वेश्चन, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस और न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स उस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट कराऊंगा। ठीक है, तब तक वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको।